नमस्कार, एफएन news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अजितेश मिश्रा। वक्त 5 का प्रश्नकाल का है। आज 5 का प्रश्नकाल सवाल पूछेगा और सवाल पूछा जाएगा कश्मीर पर। कश्मीर पर विपक्ष की बेशर्म सियासत पर। जरा सियासत के गिरते स्तर को देखिए। देश की संसद ने कश्मीर को अभिशाप से मुक्त कर दिया, लेकिन विपक्ष ने अपना काम बखूबी निभाया। उसने अंधाधुंध होकर सरकार पर आरोप लगा दिए। पहले कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने कश्मीर पर विवादित बयान दे दिया और आज कांग्रेस नेता एनएसए अजीत डोभाल के शोपियां दौरे पर बेशर्म बयान दे बैठे हैं। कांग्रेस की गंदी राजनीति पर आज तीखे सवाल होंगे। आज देश के लिए 5 का प्रश्नकाल सवाल पूछेगा। आज नए कश्मीर पर हो रही गंदी राजनीति पर सवाल होगा। उससे पहले आपको 4 तस्वीरें भी हम दिखाएंगे और सवाल भी पूछेंगे, ये भी बताएंगे डिबेट क्यों कर रहे हैं। तो आखिरकार ये पूरा मसला क्या है? आज दिन भर की 5 का प्रश्नकाल में जो मुद्दा है उसकी तस्वीरें आपके सामने है। जहां पर पहली तस्वीर हम बात कर रहे हैं, देखिए शोपियां में सुबह सुबह तस्वीर आती है, एनएसए अजीत डोभाल पहुंचते हैं और वहां पर कश्मीरियों के साथ चाय पीते हैं, बातचीत कर रहे हैं। एक आम आदमी की तरह सड़क पर कश्मीरियों के साथ वो ब्रेकफास्ट भी कर रहे हैं। और तस्वीर आई कि शोपियां पहुंचकर एनएसए अजीत डोभाल हालातों का जायजा ले रहे हैं, लोगों से बातचीत कर रहे हैं, लोगों को समझा रहे हैं। इसके बाद इस ठीक तस्वीर के बाद जब हम बात करें, जब ये तस्वीर, ये वाली तस्वीर आई या ये बयान आया, कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद का श्रीनगर जा रहे थे लेकिन दिल्ली में बयान दे बैठे। उनसे पूछा गया अजीत डोभाल शोपियां में है, कश्मीरियों के साथ बातचीत कर रहे हैं, चाय पी रहे हैं, तो कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद कह बैठे कि दरअसल पैसे देकर तो किसी को भी खरीदा जा सकता है, यानी कि उन्होंने कश्मीरियों को बिका हुआ बता दिया। इसके बाद आज रात 8 बजे का सभी को बेसब्री से इंतजार है, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र modi आज आकाशवाणी के जरिए देश को संबोधित करेंगे। कहा जा रहा है धारा 370 हटने के बाद, 35 से हटने के बाद ये पहला संबोधन बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि प्रधानमंत्री बहुत सारी बातों का जिक्र करेंगे। लेकिन इन तीनों तस्वीरों को तो देखिए, देश के अंदर की तस्वीर है, लेकिन चौथी तस्वीर भी बेहद महत्वपूर्ण है। खिसियाना पाकिस्तान खंबा नोच रहा है, कह रहा है भारत से व्यापार बंद कर दो, राजदूत वापस बुला लो। अब सवाल ही कि आखिरकार अगर आप हमसे व्यापार बंद कर देंगे तो आप खाएंगे क्या? इन चार तस्वीरों के बाद अब जरूरी है 5 के प्रश्नकाल के 5 बड़े सवाल। हम 5 का प्रश्नकाल के 5 बड़े सवालों पर बात कर रहे हैं। कश्मीर पर राजनीति कांग्रेस बंद कब करेगी? सवाल नंबर 2, क्या नए कश्मीर से विपक्ष परेशान है? हालात नहीं देखा जा सकता है क्या? इसके साथ ही साथ सवाल यह भी है कि आखिरकार जिस तरह की तस्वीर बन रही है, एनएसए अजीत डोभाल को राजनीति में क्यों घसीटा जा रहा है? वो अपना काम कर रहे हैं। इसके साथ ही साथ 5 बड़े सवालों में चौथा सवाल यह कि विपक्ष कश्मीर पर अपना रुख साफ क्यों नहीं करता है? जो हालात है उन पर बताता क्यों नहीं है? इस तरह से बेशर्म बयान क्यों दिए जाते हैं? इसके साथ ही साथ सवाल नंबर 5 यह भी है, शर्मनाक बयानों से विपक्ष क्या जिंदा होना चाहता है?
तो ये सवाल है, तस्वीरें हमने आपको दिखाई, इन तमाम चीजों पर हम बातचीत करेंगे। तो आखिरकार कश्मीर पर हलचल तेज है, कश्मीर के अंदर हलचल तेज है, कश्मीर को लेकर पूरे देश के अंदर हलचल तेज है। सरकार की तरफ से तमाम कोशिशें हैं, विपक्ष के बयान है। 370 हटने के बाद स्थिति मानो एकदम पलट सी गई है। विपक्ष खामोश भी नहीं रह पा रहा है, विपक्ष बोल भी नहीं पा रहा है। कश्मीर विपक्ष के लिए शायद एक ऐसी हड्डी बन गया है जिसे वो निगल भी नहीं सकता है और उगल भी नहीं सकता है। लेकिन हम 5 के प्रश्नकाल की आज डिबेट क्यों कर रहे हैं, यह भी आपके लिए जानना जरूरी है। अजीत डोभाल की कश्मीर से मुलाकात की एक तस्वीर आई जो आज सुबह सबकी टीवी पर थी, कश्मीरियों के साथ थे। लेकिन इस तस्वीर के ठीक बाद कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद ने तस्वीर को मैनेज बताया, मतलब ये तस्वीर मैनेज की गई है। इसके पीछे उन्होंने तर्क क्या दिया? उन्होंने तर्क दिया कि कश्मीरियों को या फिर पैसे देकर किसी को भी खरीदा जा सकता है, यानी कि वो तस्वीर मैनेज है। इसके साथ ही साथ बीजेपी ने आजाद के बयान पर पलटवार किया और कहा कि आजाद का बयान कश्मीरियों पर हमला है। इसके बाद बीजेपी ने आजाद के बयान पर अलग अलग तरह से पलटवार किया। वहीं modi सरकार की कोशिश पर कांग्रेस ने पाक परस्त आखिरकार बयान दे दिया। जी हां, इस बयान को सुनकर अगर पाकिस्तान कुछ प्रतिक्रिया देता है तो उसे गलत मत समझे, क्योंकि हमारे देश की तरफ से हमारे नेता, भले ही वो विपक्ष के हैं लेकिन हमारे नेता है, वो इस तरह की बात कर रहे हैं। लेकिन अब सवाल सिर्फ इतना नहीं है, सवाल डिबेट क्यों का था हमने बताया। अब आखिरकार गुलाम नबी आजाद ने कहा क्या था, हम चर्चा करें उससे पहले ये सुनना आपके लिए बहुत जरूरी है, सुनिए।
अजीत डोभाल की तस्वीरें सामने आ रही है जहां पर वो दिखाना चाह रहे हैं
वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो। वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो।
सर, अजीत डोभाल की तस्वीरें सामने आ रही है जहां पर वो दिखाना चाह रहे हैं।
वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो। वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो।
सर, अजीत डोभाल की तस्वीरें सामने आ रही है जहां पर वो दिखाना चाह रहे हैं।
वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो। वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो।
सर, अजीत डोभाल की तस्वीरें सामने आ रही है जहां पर वो दिखाना चाह रहे हैं।
वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो। वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो।
सर, अजीत डोभाल की तस्वीरें सामने आ रही है जहां पर वो दिखाना चाह रहे हैं।
वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो। वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो।
सर, अजीत डोभाल की तस्वीरें सामने आ रही है जहां पर वो दिखाना चाह रहे हैं।
वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो। वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो।
सर, अजीत डोभाल की तस्वीरें सामने आ रही है जहां पर वो दिखाना चाह रहे हैं।
वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो। वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो।
सर, अजीत डोभाल की तस्वीरें सामने आ रही है जहां पर वो दिखाना चाह रहे हैं।
वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो। वो पैसे देकर आप।
तो पैसे देकर आखिरकार किसी को भी खरीदा जा सकता है, ये सवाल रिपोर्टर ने उनसे किया था और पूछा था कि अजीत डोभाल की तस्वीरें आई हैं कश्मीरियों के साथ चाय पीते हुए, ब्रेकफास्ट करते हुए, एक नॉर्मल, एक साधारण जो वातावरण है वहां पर नजर आ रहा है। इस पर गुलाम नबी आजाद कहते हैं पैसे देकर किसी को भी खरीदा जा सकता है, इसे बेशर्म बयान क्यों ना कहें। कश्मीरियों के लिए यह बयान आखिरकार गुलाम नबी आजाद क्यों दे बैठे? क्योंकि जब हम कहते थे जब हम कहते थे, तमाम एलआईयू की रिपोर्ट्स कहती थी, आईबी की रिपोर्ट्स कहती थी कि कश्मीर में कश्मीरियों की तरफ से, युवाओं की तरफ से जो पत्थर फेंके जाते हैं वो पैसे लेकर फेंके जाते हैं, तब तो ये कहते थे नहीं, वहां के लोगों में गुस्सा है, वहां के लोग नाराज हैं, इसलिए पत्थर फेंक रहे हैं, बिकते नहीं हैं वो लोग। आज वो लोग चाय पी रहे हैं, वो पत्थर नहीं फेंक रहे हैं, वो ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, वो गालियां नहीं दे रहे हैं, वो एक देश के एक प्रतिनिधित्व जिसे हम कह सकते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, उनके साथ बातचीत कर रहे हैं। तो आप इसे मैनेज बता देते हैं। आप कह रहे हैं कि दरअसल ये खरीदे हुए लोग हैं। आज आप कश्मीरियों को बिका हुआ कैसे बता सकते हैं जब आप पहले नहीं मानते थे? और चलिए अब हम चर्चा शुरू करेंगे और चर्चा शुरुआत में अपने खास मेहमानों से आपकी मुलाकात करा देते हैं। इस खास चर्चा में हमारे साथ AK Mishra है, सीनियर जर्नलिस्ट, आपका बहुत बहुत स्वागत है। बीजेपी से गौरव मिश्रा हमारे साथ है, गौरव जी आपका बहुत बहुत स्वागत है। वरिष्ठ पत्रकार रतिभान त्रिपाठी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही साथ हमारे साथ संविधान विशेषज्ञ के विक्रम राव हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। थोड़ी देर में हमारे साथ दिलीप पाठक जुड़ेंगे जो कि टीएमसी से हैं और उनसे भी हम सवाल करेंगे। चर्चा शुरू करें। चर्चा शुरुआत में सबसे पहले यहां पर चूंकि टीएमसी से दिलीप पाठक का हम इंतजार रहेगा, AK Mishra सबसे पहले आपके पास आना चाहते हैं। आर्टिकल 370 हटा दिया गया, 35 से हटा दिया गया। कश्मीर की जो छवि थी या कह ले कश्मीर पर एक बोझ था, उसे एक दिन के अंदर उखाड़ कर फेंक दिया गया और कश्मीर जो यूं था वो यूं हो गया। लेकिन क्या हमारे देश के कुछ लोगों को रास भले ही ना आ रहा हो, फिर वो चाहे हम उमर अब्दुल्ला की बात करें, फारूक अब्दुल्ला की बात करें, महबूबा मुफ्ती की बात करें या गुलाम नबी आजाद की बात करें, ये रास क्यों नहीं आ रहा है?
देखिए, मैं आपको बताऊं, देश के ही कुछ लोगों को नहीं बल्कि विदेशों में भी बहुत से लोगों को ये रास नहीं आ रहा है। अब विदेश, देश और विदेश में किनको किनको नहीं आ रहा है ये हम आपको बताएंगे। देखिए, केवल कश्मीर ही क्यों, हमने तो केवल धारा 370 और ये 35A हटाया है। आप जरा, ये लोग बोलते हैं 40 साल पहले, 50 साल पहले ये चीज ऐड हुआ था। मैं बोलता हूं इतिहास में जाना है तो आप इतिहास देखो ना, कलकत्ता से लेके पेशावर तक जो ग्रैंड ट्रंक रोड गई है, शेरशाह सूरी ने बनवाया था। तो ये अपने आप में बताता है कि कलकत्ता से लेके पेशावर तक इंडिया एक है। उस वक्त था तभी तो उसने ये सड़क बनवाया था, अगर ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य देखना हो। अब सवाल यह है कि देखिए हो क्या रहा है, एक दिन में धारा 370 नहीं हटी है। आप ये मानिए, इसको हटाने के लिए 50 साल, 60 साल, 70 साल लग गए। रास इसलिए नहीं आ रहा है, कुछ लोग इसको 70 साल में नहीं कर पाए, वो काम जी एक दिन में कैसे हो गया? ये वाकई में बड़े आश्चर्य की बात है, क्योंकि इतना कलेजा जुटा पाना, इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं वो शायद पहले नहीं हो पाया, रीजन कुछ भी रहा हो। अब अगर ये ऑल ऑफ सडन हो गया है, अभी देखिए गुलाम नबी आजाद जी जो बोल रहे थे, इसको मैं बोलूंगा कि अंधविरोध, जैसे अंधभक्ति लोग बोलते हैं, अंध विरोध एक पॉलिटिकल मैच्योरिटी होती है सर।
जी
आप मीडिया से मुखातिब होते हैं तो एक आपका जो है इथिक्स होता है, आपको विरोध करने का भी इथिक्स होता है, कैसे शब्दों का प्रयोग किया जाए, उसमें जो है गरिमा होनी चाहिए। ये चीज बोलना कि जी पैसों से कुछ भी हो सकता है, तो हो सकता है आपके दिमाग में यही भरा हो कि पैसों से हर चीज हो जाती है, आप ऐसा करते रहे हो, इसलिए आपका परसेप्शन ये है कि हर चीज पैसों से हो जाती है।
हम्म
आप इसको अच्छे शब्दों में बोल सकते थे। कहने का मतलब कि अब विरोध करने के लिए भी जब लोगों के पास, नेताओं के पास कुछ नहीं रह गया तो वो अंध विरोध में जो है वो चीज कन्वर्ट हो गई है, जहां पे कोई इथिक्स नहीं है, कोई वो नहीं है।
जी
सारी दुनिया देखिए, ये नेशनल इंटरेस्ट की ये चीज है। मैं आपको बताऊं, धारा 370 हटने के बाद जिस दिन ये डिक्लेयर हुआ, 2 दिन का टाइम आप लीजिए, बहुत सेंसिटिव टाइम जोन में हम लोग हैं, बहुत सीरियस जो है टाइम जोन में हम लोग हैं।
हम्म
अगर आप पूरे वैश्विक समाचार को पढ़ें, पाकिस्तान न जाने क्या कर सके उसका ठिकाना नहीं है, क्योंकि ऐसा एक पड़ोसी है उसके ऊपर हम बिलीव नहीं कर सकते हैं।
हम्म
आप वहां की मीडिया को देखिए, तो ऐसे सेंसिटिव टाइम जोन में जो कि पूरे देश के लिए इस वक्त एक चैलेंज बना हुआ है, अंदर जो है हम लोगों को एकजुट होना चाहिए था, तन से, मन से, धन से, विचारों से।
बिल्कुल, हाँ,
आपकी पार्टी कुछ भी हो भाई, धारा 370 हटी है तो आप ही के फायदे के लिए हटी है ना, आप भी देश में हो ना। अगर सरकार ने ये डिसाइड किया है, आप संसद में विरोध करिए, सही है, लेकिन इस तरीके से विरोध मत करिए कि बाहर कोई ऐसे मैसेज जाए।
हाँ,
मैं पाकिस्तानी मीडिया को देख रहा था, वहां उन लोगों ने इस चीज को बेस बनाया है कि वहां पे फलाने नेता ने, ये नेता ने तो विरोध किया।
वही वही, हाँ, वही है क्या कह रहे हैं, हाँ वही, हाँ,
तो इंटरनेशनल लेवल पे आप लोग ऐसे मैसेज कतई ना दे। और कोई गलत नहीं हुआ है, कुछ नहीं हुआ है, फ्रॉम डे वन ये चीजें हो रही थी।
हाँ
और मैं तो ये मानता हूं, जो लोग बोलते हैं 70 साल पहले जी ये लिखा था, अरे क्या लिखा था, नथिंग is permanent.
हाँ
मैं आपको बता दूं, 70 साल पहले तो पाकिस्तान भी नहीं था, तो आज की डेट में क्यों पाकिस्तान है, उसको भी मिलाना है।
जी जी
आप अगर ये बोलते हो 70 साल पहले ये लिखा था, नथिंग is permanent, किसी ने लिख दिया नहीं लिखा क्या है, वो सब चीज गई बाढ़ में। आप इतिहास देखोगे तो मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया है, कलकत्ता से लेके पेशावर तक सड़क जो बनवाई थी शेरशाह सूरी ने, उसका मतलब है कि वहां से वहां तक इंडिया एक था।
बिल्कुल, तब तो एक ही था, तब तो एक ही था, बिल्कुल बिल्कुल। दिलीप पाठक, आपका बहुत बहुत स्वागत है, टीएमसी से हमारे साथ जुड़ गए हैं। दिलीप पाठक जी, सबसे पहले जो सुबह तस्वीर आई, आप एनएसए जी डोभाल कश्मीर में थे, शोपियां में, और वहां पर कश्मीरियों के साथ चाय पी रहे थे, ब्रेकफास्ट कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे, टहल रहे थे। मतलब ये था वो तस्वीर का कि दरअसल धीरे धीरे चीजें, वातावरण नॉर्मल हो रहा है, साधारण सा हो रहा है, और खुद एनएसए अगर लोगों के बीच है तो उनकी कोशिश थी। इस पर गुलाम नबी आजाद इस तस्वीर पर कहते हैं कि पैसे देकर तो कुछ भी किया जा सकता है, कुछ भी खरीदा जा सकता है। आप उन हालातों पर 370 हटने पर क्या कहेंगे?
एक ऐड मुझे और करने दीजिए, गुलाम नबी आजाद जी से पूछिए कि संसद में भी जो वोटिंग हुई वो सब पैसे देके करवा लिया कि आप इनके सांसदों ने भी वोटिंग, ज्योतिरादित्य सिंधिया ने फेवर में बोला है, तो क्या पैसे देके बुलवा लिया गया है क्या उनसे?
जी जी हाँ जी, वही वही, ठीक है। दिलीप पाठक जी टीएमसी से हमारे साथ जुड़ गए हैं। दिलीप जी बोलिए।
मैं यहाँ पे दो बातें कहना चाहूँगा।
हम्म
ये हमारे राष्ट्र का एक बहुत बड़ा मुद्दा था, बहुत बड़ा इशू था, जो किसी भी तरीके से हल किया गया है।
हम्म
जो काम अच्छे होते हैं उनकी प्रशंसा पूरे राष्ट्र को करनी चाहिए।
हम्म
आज अगर पाकिस्तान में कोई हलचल है तो उसका हमें सारी पार्टियों को मिलके बगैर किसी भेदभाव के हमें उसको फेस करना चाहिए।
हम्म हम्म
हम बेशक पार्टी हमारी अलग है, हमारे विचार अलग हैं, लेकिन जहां पर राष्ट्रहित की कोई बात आती है वहां पे हमें इकट्ठा होना होगा।
हम्म
लेकिन वहीं पे मैं एक चीज बोलना चाहूंगा, नोटबंदी के बाद हमारे राष्ट्र की यह स्थिति हुई, लगा कि लोगों के पास, गरीबों के पास पैसा आएगा, लेकिन लगभग 40% आबादी ऐसी हो गई जिनका मिनिमम बैलेंस पे पैसा कट रहा है।
नहीं, ये
हम्म
अभी कश्मीर को पूरे भूमंडल पे, अभी सर मुझे समझ लीजिए, अभी पहले समझ लीजिए मैं जो बोल रहा हूं वहां पे पहुंच,
370 हटाने से इसका क्या कोरिलेशन है सर? मुद्दे पे बोलिए ना। अच्छा बोलिए बोलिए।
बोलिए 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 बोलिए।
धैर्य से सुनिए आप, मेरा निवेदन है आपसे।
हाँ जी जी बोलिए बोलिए।
जी जी बोलिए।
अभी कश्मीर को पूरे वर्ल्ड में सबसे अच्छी खूबसूरत जगह मानी जाती है। वहां पर कई चीजों का नियंत्रण भी करना होगा कि कहीं वहां पे बड़े लोग जाके ज्यादा से ज्यादा जमीन न खरीद लें, और वहां पे दूसरी व्यवस्था, वहां पे जरूरतमंद लोगों को पहले जो लोग विस्थापित हुए हैं उनको वहां पे स्थापित किया जाए।
अभी क्या हो रहा है? हाँ हाँ, अभी क्या हो रहा है सर?
इसके बाद व्यवसायिक की जाए कि वहां पे इस तरह का कोई व्यवसायिक उपयोग ना हो।
अभी तो सर दिख ही नहीं रही थी। हाँ
और इसकी आड़ में, ठीक है, भाजपा ने बड़ा अच्छा काम किया है, नोटबंदी से बड़ा काम किया है, लेकिन नोटबंदी का जो परिणाम रहा उससे कहीं घातक परिणाम इसके आड़ में ना हो, मैं ये चाहता हूं।
हाँ जी,
गरीबों का हित बढ़े।
नहीं ये तो ठीक है, ये तो ठीक है।
अभी जो 40% का मिनिमम बैलेंस कट रहा है, इसको घटा के 20% पे लाया जाए।
जरा गुलाम नबी आजाद के बयान पर भी राय दीजिए और ये भी कहिए अगर आप इतना समर्थन कर रहे हैं तो बोलिए कि दरअसल सरकार की तरफ से कश्मीर से धारा 370 हटाना बहुत अच्छा कदम है, आप उसका स्वागत कर रहे हैं, ये काम बहुत अच्छा हुआ और कांग्रेस को इससे बाज आना चाहिए इस तरह के बयान देकर।
नहीं, मैंने उसकी प्रशंसा की, मैंने उसकी प्रशंसा तो करी, लेकिन सुन लीजिए इस चीज को जो मैं कह रहा हूं, कोई भी बड़ा काम हो उसके साथ गरीबों का हित भी ध्यान में रखा जाए,
हाँ सर, if and but पर हम करेंगे ना, लेकिन
नहीं नहीं, मैं
मैं ये चाहता हूं।
तो गुलाम नबी आजाद को
अभी जो
बता रहा हूं।
आप बोलेंगे ना,
40%
देखिए पाठक जी, आप बड़ी
आप गुलाम नबी आजाद को बोलेंगे।
नहीं, देखिए वो अलग पार्टी का मामला है।
चालाकी से ये मुद्दा उछालने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई धारा 370 हट गई, अब तुम्हारे लिए ये खतरा आने वाला है। राजनीति बंद करिए सर, कहीं खतरा नहीं आएगा। ऐसे मैसेजेस मत दीजिए कि जो कि इनडायरेक्ट वे में जनता के दिमाग में कुछ भय पैदा करे। कहीं कुछ नहीं होगा, आप जो है आप लोग शांत रहिए, धीरज बनाए रखिए।
अभी पिछले 3 महीने में 350 करोड़ रुपए करीब गरीबों का कटा है, तो गरीबों का हित देके चलिए ना आप, गरीबों से राष्ट्र है।
अरे सर मैं क्या कह रहा हूं, मैं क्या कह रहा हूं, आपको तो ये कहना चाहिए, आपको तो ये कहना चाहिए कश्मीरियों से, कश्मीर के लोगों से आपको ये कहना चाहिए कि सर आप लोग बहुत अच्छे सर हैं, आप सब लोग उनके समर्थन में खड़े हैं और किसी तरह से डरने की जरूरत नहीं है, किसी तरह से डरने की जरूरत नहीं है, ये बोलिए ना।
नहीं, ये चीज मैं पूरे राष्ट्र से कह रहा हूं। मैं नहीं, ये तो मैंने कहे पहले ही कहा, ये तो हमने पहले ही कहा आपसे, ये तो पहले ही कहा हमने।
डर तो आप बैठा रहे हैं ना, डर क्यों बैठा रहे हैं उनके मन में?
यहाँ के लोग जाएंगे, दिल्ली से लोग जाएंगे, बड़े लोग जाएंगे, जमीनें खरीद लेंगे, मिसयूज हो जाएगा, पर्यावरण को खतरा आ जाएगा, ये डर क्यों बिठा रहे हैं अभी से?
नहीं, डर नहीं दिखा रहे हैं। जो भविष्य की आने वाली तस्वीर नोटबंदी के बाद पूरे राष्ट्र में देखी गई है, वो राष्ट्र नोटबंदी के बाद, नोटबंदी बड़ा कदम था, लोगों को लगा कि इससे बहुत कुछ अचीवमेंट होने वाला है देश में।
अरे अभी तो एक चीज को सेटल करिए ना पहले सर, एक चीज, अभी तो मरीज हॉस्पिटल में गया है ना सर, अभी तो सर्जरी उसकी होगी कि पहले से उसको प्रोटीन देने लग जाएंगे आप सर्जरी के बाद वाले।
हाँ, तो संभावना जो संभावना होती है, जिस चीज की संभावना हम लोगों को, जिस चीज की संभावना दिखाई पड़ती है, जो पहले हो चुका है, हम तो उसी पर बात करेंगे ना, हम उसकी प्रशंसा कर रहे हैं।
अभी कहिए कि गुलाम नबी आजाद जो कह रहे हैं वो गलत है, कश्मीरी बिक नहीं सकते हैं और कश्मीरियों को डरने की जरूरत नहीं है, पूरा देश, देश का वो हिस्सा है, पूरा देश उनके साथ खड़ा है, कतई मत डरिएगा।
नहीं, मैं किसी अन्य पार्टी के किसी नेता के राय के बारे में क्या बोल सकता हूं? मैं अपनी पार्टी की राय रख सकता हूं ना।
गलत कह रहे हैं, सही कह रहे हैं तो बोल सकते हैं ना आप, वो गलत कह रहे हैं, सही कह रहे हैं,
अरे सर चुनाव में आपके सहयोगी थे सर,
नहीं, मैं वहां पे वो उनकी राय हो
तभी
गलबहियां डाला था आप लोगों ने,
सकती है, उनकी पार्टी की राय हो सकती है,
डर रहे हैं क्या?
वो दूसरी पार्टी कैसे हो गए?
मैंने अपनी पार्टी की राय रखी है, अपनी राय रखी है।
तभी डर रहे हैं क्या आप सहयोगी से कुछ बोलने से?
चुनाव में आपके सहयोगी थे सर, गलबहियां डाल के आप लोग घूम रहे थे।
गौरव मिश्रा जी, गौरव मिश्रा जी, गौरव मिश्रा जी, एनएसए को आप भेज देते हैं,
नहीं, सहयोगी दल कैसे हैं हमारे सहयोगी दल?
जी
एनएसए वहां पर हैं, लोगों से बातचीत कर रहे हैं, गुलाम नबी आजाद आप कह रहे हैं कि आप तो खरीद कर मैनेज कर रहे हैं तस्वीरें।
देखिए जितेश जी, कांग्रेस पार्टी का जो वास्तविक स्वरूप है, जो असली चेहरा है, वो देश के सामने उजागर हो चुका है। 370 और 35A हटने के बाद पूरा देश खुले दिल से इसका स्वागत कर रहा है और पूरे दुनिया में जहां भी भारतीय हैं जो ऐसा स्वप्न देखते थे वो इस बात से बहुत हर्षित है और उन्हें लग रहा है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत बनने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। वहीं कांग्रेस पार्टी का आतंकवाद और अलगाववाद से पुराना नाता रहा है। पंजाब को मत भूलिए, भिंडरवाला 567 इंसर्जेंट ग्रुप, उग्रवादी ग्रुप नॉर्थ ईस्ट में सक्रिय थे।
एक ही तस्वीर भी आ रही, साथ ही साथ बता दें दर्शक देखते रहेंगे, समझौता एक्सप्रेस की एक ही तस्वीर आ रही है, तमाम मेहमान भी देखते रहेंगे, चर्चा भी करते रहेंगे, जिसे रोकने की धमकी पाकिस्तान की तरफ से दी जा रही है।
तमिल
एक बार पूरी तस्वीर भी देख लीजिए, पूरी तस्वीर देखिए, वापस आइए जिसे लौटा दिया गया, ये देखिए समझौता एक्सप्रेस की तस्वीर। पाकिस्तान अब गीदड़ भपकी दे रहा है। भारत की तरफ से ड्राइवर जो पायलट और गार्ड जो है वो वापस गए थे लेने के लिए और ले आए हैं, और अब पाकिस्तान की तरफ से कहा जा रहा है इसे रोक दिया गया, अपना राजदूत वापस बुलाने की बात पहले कर चुका है, व्यापार की बात भी कर चुका है, बंद कर देंगे। एक ये मुझे समझ नहीं आता, इस पर मैं आपसे हालांकि राय लूंगा, अभी गौरव मिश्रा को बोलने देते हैं, उसके बाद मैं आपसे पूछूंगा कि आखिरकार किसकी दम पर फूलता है पाकिस्तान, जब व्यापार हमसे ही बंद कर देंगे खाएंगे क्या? अभी वैसी स्थिति सबको पता है। गौरव मिश्रा जी अपनी बात पूरी करें, उसके बाद एक आपके पास आ रहा है।
जी जी अजितेश जी, मैं यही कह रहा था कि कांग्रेस का जो वास्तविक चेहरा है वो देश को बांटने वाला रहा है। आप पिछले 70 वर्षों का इतिहास उठा करके देखिए तो हमारा हर प्रदेश किसी न किसी रूप में अलगाववाद से जलता रहा है, चाहे वो नक्सलवाद के द्वारा प्रभावित रहा हो, चाहे वो तमिल उग्रवाद रहा हो, चाहे वो नॉर्थ ईस्ट में उग्रवाद रहा हो, पंजाब में, कश्मीर में, पूरा देश एक सुलगती हुई भट्टी के रूप में इस्तेमाल किया गया है कांग्रेस पार्टी के द्वारा।
हम्म
और कांग्रेस ने इस बात को प्रमाणित किया है, पाकिस्तान के अंदर जाकर पाकिस्तान से भीख मांगा है भारत में राजनीति करने के लिए।
हाँ,
तो इनमें और पाकिस्तानियों में कोई अंतर नहीं है। और रही गुलाम नबी आजाद की इस बयान की बात जिसमें वो बात कह रहे हैं कि पैसे दे करके खरीदा जा सकता है, तो ये उनकी व्यवस्था का हिस्सा है।
हम्म हम्म
इसी व्यवस्था के आधार पर उन लोगों ने इस देश में राजनीति किया है। मुझे लगता है एक सच्चा कश्मीरी कभी भी ऐसी बातों को स्वीकार नहीं करेगा।
हम्म
आज अक्टूबर में जम्मू कश्मीर के अंदर इन्वेस्टर समिट होने जा रही है, वो भी इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय इन्वेस्टर समिट होने जा रही है।
हम्म
आज जम्मू कश्मीर देश की मुख्य धारा से जुड़ चुका है, विकास के मार्ग पर अग्रसर होने जा रहा है।
हम्म हाँ
खुले दिल से उसका स्वागत करना चाहिए। आज ये बेचैन है इसलिए कि इनकी धरती खसक गई है, इनका वोट बैंक खसक गया है।
हम्म हाँ हाँ
देश का पूरा रुपया जम्मू कश्मीर में जाके बर्बाद होता था, पानी की तरफ बहाया जाता था, पाकिस्तान से भी पैसे लिए जाते थे वहां पे उग्रवाद को फैलाने की।
हाँ हाँ
आज इनकी दुकान बंद हो चुकी है।
हाँ
यही कारण है कि ये बेचैन है, हताश है, इन्हें कहीं कोई मार्ग नहीं मिल रहा है। और वहीं जम्मू कश्मीर और लद्दाख और लेह की जनता बहुत खुश है।
ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ ठीक है,
लद्दाख, लेह और जम्मू डिवीजन की जनता टैक्स देती थी, वो पानी की तरह वो पैसा कश्मीर डिवीजन में बहाया जाता था, हमेशा वो उपेक्षित रहते थे।
हाँ हाँ
आज वो मुख्य धारा से जुड़ रहे हैं, इस बात का वो जश्न मना रहे हैं।
ठीक है। गौरव भाई आ रहे हैं आपके पास।
मुझे लगता है देशवासियों को खुल करके इसका स्वागत करना चाहिए और खुले दिल से कश्मीरियों को गले भी लगाना चाहिए।
गौरव जी एक सेकंड में आ रहे हैं, देखिए आपके पास भी आएंगे। एक बार मैं अब के विक्रम राव जी के पास चलना चाहता हूँ, संविधान विशेषज्ञ हैं। सर, सबसे पहले आपसे ये जानना चाह रहे थे, हम कश्मीर की बात कर रहे हैं, एक तो चूंकि तमाम चीज़ों को आपने करीबी से देखा है, पढ़ा है, समझा है, एक तो कांग्रेस की चिंता क्या नजर आती है, क्या वो छवि आती है जो कहा जाता है कि ये किया धरा नेहरू जी का था, उसके बाद अब सुधार दिया गया, कहीं और छवि धूमिल ना हो जाए, ये चिंता किस बात की है? आज 370 हटा दी गई, उसको लेकर एक विरोध तो था ही, लेकिन आज आप कह रहे हैं कि दरअसल जो कुछ भी तस्वीरें बेहतर भी अगर आ रही हैं तो वो भी दरअसल जो है वो मैनेज की हुई हैं।
अजितेश, परसों लोकसभा में जिस ढंग से कांग्रेस नेतृत्व ने व्यवहार किया है वो बहुत ही बहुत ही दोयम दर्जे का रहा, बहुत सूक्ष्मता बिल्कुल नहीं थी, दूरदर्शिता नहीं थी, इसलिए वहाँ कोई भी निर्वाचित नेता नहीं है, सब नामित मनोनीत थे।
हम्म हाँ हम्म हाँ
इसी कारणवश प्रशिक्षण के खिलाफ बिना जाने बूझे, बिना इस प्रकार के व्यवहार हुआ।
हम्म
अगर कांग्रेस पार्टी थोड़ी बुद्धि होती तो परसों खड़े होकर लोकसभा में वो कहते कि वो 370 के विरोध में प्रस्ताव आया है, इसको स्वीकार करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
अगर कांग्रेस पार्टी प्रमुख विपक्षी दल ये बयान लोकसभा में देती तो भारतीय जनता पार्टी जो इतना छलांग लगा रही है वो आधे में रुक जाती।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन चूंकि इतनी बुद्धिहीन है, संवेदनहीन है कांग्रेस वाले, सोच नहीं सकते हैं, इनकी नेतृत्व जो आज से 20 साल पहले नरसिम्हा राव के बाद खत्म हो गई थी, ये कुछ नहीं कर सकते।
हम्म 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 हम्म
और इसका नतीजा ये हुआ कि आज पार्टी विभाजन के कगार पर है।
हम्म हाँ।
आयु पर जो नौजवान लोग हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया, RPN Singh, Jitendra Prasad, जो बहुत करीब रहे राहुल गांधी के, आज खुलकर कह रहे हैं कि वो modi सरकार का समर्थन करते हैं।
हम्म हम्म
इससे बढ़ के कोई शर्मनाक पराजय हो सकती है कांग्रेस पार्टी के जो नेता बयान दे रहे हैं।
हम्म हम्म
तो इस संदर्भ में आप देखिए, कांग्रेस पार्टी किंग करते विमूढ़ हो गई आज कि क्या करे।
हम्म
ऊपर से गुलाम नबी आजाद ने जो बयान दिया तो बहुत ही अशोभनीय और संवेदनहीन है।
हम्म
गुलाम नबी आजाद दिल्ली में मंत्री रहे कई बार, कश्मीर के मुख्यमंत्री रहे वो, और सांसद रहे।
हम्म
अब ये दूसरी बात है कि कभी चुनाव निर्वाचित नहीं हुए, वो कभी भी संसद के निर्वाचित नहीं हुए, वो हमेशा राज्यसभा में आते रहे, चाहे गुजरात से चाहे जहां से भी हो।
हम्म
तो वो जमीन से जुड़े नेता तो है नहीं वो, तो उन्हें क्या पता कहाँ क्या हो रहा है।
हम्म जी। जी।
अब एक कश्मीर का नेता अपने साथियों के बारे में, अपनी जनता के बारे में कहे कि पैसे से खरीदा जाता है, इसका अगर सही ढंग से ये भाजपा वाले प्रचार करें जम्मू कश्मीर में, देखिए कितनी जबरदस्त प्रक्रिया होगी, प्रतिक्रिया होगी इस बात की।
हम्म हम्म हम्म
ये आदमी और इनकी सरकार क्या करे, नरसिम्हा राव को बचाने की सरकार की, नरसिम्हा राव सरकार को बचाने के लिए और मनमोहन सिंह सरकार को बचाने के लिए अमेरिका के न्यूक्लियर डील में क्या पैसा नहीं इन्होंने किया था?
जी। बिल्कुल।
कांग्रेस पार्टी ने बेतहाशा पैसा खर्च करके दो दो सरकार नहीं बचाया था।
हाँ।
तो क्या ये किस मुंह से बात कर रहे हैं?
हाँ। हाँ।
ये तो चलनी है, सू भी नहीं है कांग्रेस पार्टी वाले।
हाँ।
लेकिन यहाँ मैं जरूर कहना चाहूंगा, जो अभी घटना हो रही है 300, देश का विपक्ष कमजोर हो रहा है, ये अच्छी बात नहीं है।
जी। हम्म
अगर देश का विपक्ष कमजोर हुआ, जनता की आवाज दबा दी गई, तो फिर तानाशाही बढ़ी। जैसे इंदिरा गांधी की तानाशाही आती है, हम सब तक जेल गए थे उस वक्त इमरजेंसी में, ऐसी नौबत ना आए।
हम्म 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 बिल्कुल।
modi को भी एहसास हो जनता विरोध कर सकती है।
हम्म
लोकनायक जयप्रकाश के नेतृत्व में इंदिरा गांधी के गरीबी हटाओ के बावजूद लोग उठे थे और हराए थे उसको।
जी।
तो जनता जनादेश का जो विरोध करेगा, जनता की भावनाओं को नहीं समझेगा, जो गुलाम नबी आज कर रहे हैं, तो हर प्रधानमंत्री को जो संख्या सुर के आधार पे संख्या सुर के आधार पर जो शासन चलाएगा उसके लिए चेतावनी है कि आप संसद में अपने बहुमत के आधार पर देश के लोकतांत्रिक परंपरा को कुचल नहीं सकते।
हाँ। हाँ बिल्कुल। हाँ। हाँ बिल्कुल, मुश्किल तो यही है। हम्म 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 हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल।
अजितेश।
हाँ, अब रतिभान जी आपके पास एक सेकंड में आ रहे, एक से रिएक्शन में लेना चाहता हूँ। एक मुश्किल ये कि विपक्ष कमजोर हो रहा है, ये बात सही है, नहीं होना चाहिए देश के लिए, देश के हित के लिए, लेकिन अब सवाल ये कि आखिरकार कमजोर कर कौन रहा है? खुद ही तो हो रहे हैं। आप ऐसी चीजों पर, विक्रम राव जी ने बहुत अच्छी बात कही कि ऐसी चीजों पर जहां पर राय खुलकर रखनी चाहिए, आप ये नहीं देखना चाहिए कि विपक्ष का काम सिर्फ विरोध करना थोड़ी ना है।
भैया देखिए, विपक्ष का काम है पक्ष को मजबूती देना, देश को मजबूती देना।
आज पाकिस्तान हंस रहा है इस चीज को लेकर,
नहीं नहीं, मैं आपको बता रहा हूं, ऐसा विपक्ष जो देशद्रोही का काम करे। मणिशंकर अय्यर जाके पाकिस्तान में वोट मांगते हैं कि भैया हमारी सरकार बनवाओ, उन्होंने ये शब्द नहीं बोला था, लेकिन अपील की थी कि आप हम मदद करिए जो है।
हाँ,
तो मैं बोलता हूं आप एकदम प्रखर तरीके से विरोध करिए और आप सरकार को एक मिनट काम मत करने दीजिए अगर कोई चीज गलत ये लोग ले आ रहे हैं।
modi सरकार को हटाने में। हाँ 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 हाँ,
लेकिन देशद्रोह वाली बात अगर आप करेंगे, पाकिस्तान में जाके आप सरकार बनाने के लिए बोलेंगे, चाइना से आप मिलेंगे अपनी सरकार बनवाने के लिए, तो ऐसे विपक्ष का क्या औचित्य है?
हम्म हम्म हम्म
कौन बोलेगा कि ऐसा विपक्ष होना चाहिए?
हम्म
आप विपक्ष हैं, आप विपक्ष की भूमिका में हैं, तो विपक्ष की मतलब विपक्षी पार्टियों के पास क्या इतना भी ज्ञान नहीं रह गया कि विपक्ष की भूमिका कैसे होती है? 70 साल आप लोगों ने राज किया है। मैं बहुत सारे विपक्ष को बोलता हूं, आपके अंदर बड़ी खूबियां हैं, सबसे ज्यादा अनुभव आपके पास है, आपके पास पूरी एक लिगेसी है भारत को संभालने का, और आप लोग अपने दम पे नेता बने हो।
हम्म, हाँ
मैं तृणमूल की भी बात करता हूं, ममता दीदी अकेले संघर्ष करके मुख्यमंत्री बनी है, कोई गॉड गिफ्टेड या कहीं से वो नहीं हुआ था। लेकिन देश हित में एक अच्छे विपक्ष की भूमिका तो निभाइए, उसका स्वागत है।
जी, हाँ
और अगर ये भूमिका निभानी है कि पाकिस्तान में जाके बोलिए कि आप हमारी सरकार बनवाइए, तो हाथ जोड़ता है देश, भैया आप न पक्ष में रहिए न विपक्ष में रहिए।
हाँ, ना विपक्ष में रहिए। रतिभान त्रिपाठी जी, बार बार कांग्रेस सेल्फ गोल कर रही है, आप चाहे फिर आप संसद के अंदर अधीर रंजन चौधरी का बयान हो या फिर अब गुलाम नबी आजाद, आप शायद कोई समझने वाला नहीं है।
जी
तमाम लोग जो हैं जी आ रहे हैं कि दिलीप पाठक जी एक सेकंड में आ रहे हैं, एक सेकंड में आ रहे हैं, रतिभान जी के पास चल रहे हैं। रतिभान जी जी,
अजितेश जी, ये स्तब्धकारी है, अविवेकपूर्ण है और अदूरदर्शी है। तीनों बातें हैं कांग्रेस के बयानों में। कांग्रेस नेताओं की इस तरह की इनको मैं हरकत कहूंगा, जो हरकत कर रहे हैं वो बहुत ही शर्मनाक है कि अपने ही जनता को अपने ही धरती पर पहुंच करके, जिसको अपनी धरती कहते हैं, जिसके लिए सारी लड़ाई लड़ रहे हैं कि ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने सत्यानाश कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, उसी जनता को कह रहे हैं कि ये खरीदे हुए लोग हैं, पैसे से कुछ भी हो सकता है।
हम्म हम्म
तो क्या ये अब तक वहां लोगों को खरीदते रहे हैं, खरीद करके शासन करते रहे हैं?
हम्म हम्म हम्म
क्या जिस भारतीय जनता पार्टी को ये लोग कहा करते उन मुफ्ती सईद की बेटी से समझौता किया है जो देश विरोधी रहे हैं, और अब ये और इस
हम्म हम्म
ये लोग जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस के बारे में गलत बयानी करते रहे और अब क्या कह रहे हैं, इसका मतलब नेशनल कॉन्फ्रेंस भी खरीदारी करके काम करता रहा है, ये लोग भी खरीदारी करके काम करते रहे हैं और मुफ्ती सईद की बेटी भी खरीदारी करके काम करती रही।
हम्म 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 हाँ हाँ बिल्कुल, सीधे कटघरे में खड़ा कर दिया, बिल्कुल।
इसका आशय तो यही निकाला जाना चाहिए।
हाँ जी जी।
लेकिन ये तो कितना शर्मनाक है, पार्टी, इतनी बड़ी पार्टी जिसकी इतनी बड़ी लेगेसी है, जिसके पास इतने बड़े संविधान वेत्ता लोग मौजूद हैं, बड़े बड़े वकील हैं, इस पर एक किसी निचोड़ पर नहीं पहुंच पा रहे हैं।
हम्म हम्म
उत्तर प्रदेश के दो पूर्व सांसद RPN Singh और जितिन प्रसाद कहते हैं कि उत्तर प्रदेश में ये माहौल है कि हम वहां विरोध करके 370 का बहुत एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। तो उस पर चिदम्बरम ये कहते हैं कि नहीं, हमारे केरल में और तमिलनाडु में तो ऐसा नहीं है।
हम्म
ये तो अब अजीब सी स्थिति है। तो पार्टी बंटवारे के दो फाड़ पर खड़ी हुई है।
नहीं, केरल में उन्हीं की पार्टी है ना, इसीलिए।
जी हाँ हाँ हाँ
ये पार्टी बंटवारे की स्थिति में पहुंच रही है। अगर यही हालात रहे और इसके मुख्य कर्ता धर्ताओं ने यानी राहुल गांधी और सोनिया गांधी ने इसको नहीं संभाला तो पार्टी दो टुकड़ों में बंटने का खतरा दिखाई पड़ रहा है।
हाँ। नहीं, सब अभी तक संभाला है, शायद यही वजह है कि अभी तक संभाला है तभी हाल है।
क्योंकि एक युवा धारा है जो राष्ट्र के साथ है और एक ऐसी धारा है जो राष्ट्र के विरोध में बात करती दिख रही है।
दिलीप पाठक जी, हाँ जी, हाँ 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 हाँ
राष्ट्र विरोधी है कि नहीं है ये अलग विषय है, लेकिन जो बातें आ रही हैं, जिस तरह के बयान आ रहे हैं, उसमें राष्ट्र विरोध की बू आ रही है।
हाँ। दिलीप पाठक जी, दिलीप पाठक जी, हाँ बिल्कुल,
ऐसे में तो कांग्रेस ने को अगर फौरन नहीं संभाला गया तो पार्टी की बहुत खराब
हाँ रंजीत जी, मैं ये बोलना चाहूंगा,
रतिभान जी आ रहे हैं। हाँ
स्थिति होगी।
चाहे वो कांग्रेस हो चाहे भाजपा हो, चाहे वो कांग्रेस हो,
दिलीप पाठक जी, आप लोग कभी नहीं समझाते, चूंकि आप लोग तो सहयोगी रहे हैं, अभी भी कई मुद्दों पर एक साथ खड़े हो जाते हैं, समझाते नहीं है क्या?
नहीं, सहयोगी तो हम भाजपा के भी रहे, हमने भाजपा के भी सरकार चलाई है। देखिए वो विषय नहीं है, विषय यहाँ पर यह है कि अगर पाकिस्तान की औकात क्या है, अगर वो एक समझौता रद्द करता है तो हम 10 रद्द कर सकने की स्थिति में है।
हाँ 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 हाँ
हमारे सामने पाकिस्तान का हवा राष्ट्र के सामने ना खड़ा किया जाए, डर ना किया जाए, मेरा ये कहना है।
हाँ।
चाहे वो कांग्रेस कर रही है चाहे भाजपा कर रही है, वो चीज नहीं है, वो चीज नहीं होनी चाहिए।
वो कौन कर रहा है? नहीं नहीं, कोई नहीं कर रहा है सर।
हम पाकिस्तान से बहुत मजबूत स्थिति में है।
पाकिस्तान का हुआ तो कोई खड़ा कर ही नहीं सकता है। पाकिस्तान कुछ नहीं है, ये सभी लोग जानते हैं इस बात को।
नहीं नहीं नहीं, कोई मतलब नहीं है, वो हमारे सामने कुछ नहीं है।
हाँ, सवाल एक मौके पर देश का एक साथ खड़ा होना है।
हाँ, कुछ नहीं हमारे सामने। और अगर हम सारे राष्ट्र इकट्ठा हो जाएं,
सवाल सिर्फ इतना है कि देश की बात है तो एक साथ खड़े हो, बात कश्मीर की है तो सब एक साथ खड़े हो, बात सिर्फ इतनी सी है। अगर पाकिस्तानी मीडिया के अंदर गुलाम नबी आजाद का बयान चले, मणिशंकर अय्यर का बयान चले या अरविंद केजरीवाल का बयान चले तो सर शर्म हमारे लिए है, ये हमारे लिए शर्म है।
नहीं नहीं, पूरे राष्ट्र की, देखिए अपने विचार हो सकते हैं, किसी के कोई भी विचार हो सकते हैं। यहाँ पे एक बात और भी कहनी है मुझे कि विपक्ष को, शायद विपक्ष को, रंजीत जी एक सेकंड, नहीं नहीं नहीं, रंजीत जी, ये
नहीं नहीं, शर्म हमारे लिए नहीं है क्या सर? ये हमारे लिए शर्म की बात नहीं है क्या अगर पाकिस्तानी मीडिया गुलाम नबी आजाद, मणिशंकर अय्यर और अरविंद केजरीवाल के बयान चलाए और हमारे लिए मुश्किल पैदा करे?
नहीं नहीं, ये उनके विचार हो सकते हैं, मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूंगा, लेकिन नहीं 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 नहीं, वो देखिए मैं जो बोल रहा हूं राष्ट्र के बारे में वो आप सुनिए और उस पर मेरी प्रतिक्रिया सुनिए आप।
बात निजी विचार की नहीं ना सर, आप बोलते क्यों नहीं? मैं ये कह रहा हूं कि शर्म की बात नहीं है क्या हमारे लिए? उनके होंगे निजी विचार ना सर। आप भी सर पूरी तरह से कांग्रेस सेल्फ गोल कर रही है और आप सेफ आराम से हैं, आप सेफ खेल रहे
लेकिन विपक्ष को शायद इस लायक भी नहीं समझा गया। सुन लीजिए रंजीत जी, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड। मैं मेरी पार्टी जो कर रही है मैं उसके उत्तरदायी हूं। कोई क्या कर रहा है इससे मेरा क्या मतलब है।
हैं। हाँ,
मैं यहां पे एक चीज ये कहना चाहूंगा कि विपक्ष को शायद इस लायक भी नहीं समझा गया कि उनके साथ इसके लिए कोई सलाह नहीं करी गई।
अरे सर देखिए ना, ये विरोध किस बात का है?
चलिए ठीक है, पार्टी मजबूत है, सत्ता में है और अभिमान में भी है तो कर दिया, ठीक है, किसी भी कारण हुआ, लेकिन परिणाम अच्छा रहा, मैं इसके लिए बधाई देता हूं।
क्या बात कर रहे हैं आप, क्या बात कर रहे हैं आप? विरोध तो इतना है, विरोध तो इतना है कि विपक्ष में भी वोट पड़े। अरे कश्मीर से धारा 370 हटाई गई ना सर, सबको पता है कि उसके क्या फायदे हैं।
सर 2 दिन तो डिबेट हुई थी ना संसद में, दोनों सदनों में 2 दिन।
क्या बात कर रहे हैं आप?
अब आप क्या चाहते हैं सर?
आप वहां सेना जा रही थी, वहां सेना जा रही थी और आप कह रहे थे डराया जा रहा है
नहीं, विपक्ष को सहयोग
सर
कश्मीरियों को।
विश्वास में
चुनाव के लिए कोई गठबंधन नहीं बन रहा था कि 6 महीने पहले से तैयारी की जाती, कि सारे पार्टियों को बुला के एजेंडा बनाया जाता।
गौरव मिश्रा कुछ बोल रहे हैं। गौरव मिश्रा
नहीं, ठीक है, तभी तो हम कह रहे हैं ना कि विपक्ष को कमजोर समझा गया, तभी जरूरत नहीं समझी गई।
सर, विपक्ष कमजोर।
अगर विपक्ष
कमजोर है तो उसमें क्या
दरअसल
मजबूत होता तो ऐसी स्थिति नहीं आती।
करेंगे सर?
अजितेश जी, दरअसल विपक्ष को ताकत,
आप खुद कमजोर हो, आप मजबूत बनाइए।
पाकिस्तान को ताकत इस देश का विपक्ष दे रहा है, ऐसा लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस पाकिस्तान को जो ताकत मिल रही है, बोलने का जो सुर मिल रहा है, वो भारत का विपक्ष दे रहा है, ऐसा लग रहा है।
हम अपने देश के बारे में कब बोलना शुरू करेंगे?
चाहे वो बंगाल में बैठी ममता बनर्जी हो या दिल्ली में बैठे राहुल गांधी और उनके पार्टी के लोग हों।
हम पाकिस्तान क्यों बोलते हैं, हमारी समझ में ही नहीं आता है। हम पाकिस्तान के बारे में क्यों बात करते हैं, हम अपने देश के बारे में क्यों नहीं चर्चा करते हैं? यहां पे कम ही मुद्दे क्या,
पाकिस्तान तो टमाटर, मिर्चा और प्याज के बिना मर जाएगा अगर 5 दिन सप्लाई बंद कर दी जाए तो।
हम उसके ऊपर 1% अगर निर्भर करते हैं तो हमारे ऊपर 100% निर्भर करता है।
गौरव मिश्रा, गौरव मिश्रा,
पाकिस्तान का कोई वजूद नहीं हमारे सामने।
मुझे लगता है अजितेश जी इस मुद्दे से कि लेगेसी में जाना बहुत जरूरी है और शीशे की तरह पूरी पिक्चर साफ हो जाएगी, क्योंकि हमारी जो लेगेसी है, भारतीय जनता पार्टी को जो लेगेसी है वो दो विधान दो निशान के खिलाफ रही है।
हम्म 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 हम्म
हमारे नेता ने बलिदान दिया है वहां पर।
हम्म
वहीं उनके जो नेता हैं, जो नेता थे नेहरू जी, हरि सिंह के साथ जो उनकी शत्रुता थी, उस शत्रुता के कारण जो बलिदान देशवासियों को उठाना पड़ा, जो बीज वहां पे जहर का उस समय बोया गया शेख अब्दुल्ला के द्वारा, आज उस विष को समाप्त करने का काम आदरणीय नरेंद्र modi जी की सरकार ने किया है।
हम्म
मुझे लगता है पिक्चर बहुत साफ है और अब ये देश जम्मू कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी तक एक विधान, एक निशान, एक संविधान पर चल रहा है।
हम्म हाँ, हम्म हम्म
इसमें कहीं कोई संशय नहीं है कि कांग्रेस का जो मूल चरित्र है वो विभाजनकारी है, बंटवारे का है और कहीं ना कहीं पाकिस्तान का हवा बनाने में 70 वर्षों में अंदर खाने कांग्रेस ने एक बहुत बड़ा योगदान दिया है।
हम्म हाँ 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 हाँ
मुझे लगता है देश की जनता इसी कारण से उसको विपक्ष में एकदम हाशिए पर ला करके खड़ा कर दी है।
हाँ हम्म
और अब यहां से जो विपक्ष खड़ा होगा, एक बात तो तय है, सकारात्मक राजनीति, रचनात्मक राजनीति के जरिए ही खड़ा हो सकता है।
हाँ हम्म
देशद्रोहिता की बात करने वाला विपक्ष कभी भी इस देश के लिए स्वीकार्य नहीं होगा, ये बहुत साफ है।
हम्म के विक्रम राव जी।
अजितेश जी,
के विक्रम राव जी, सर मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं, चूंकि मैं आपके पास इसलिए आ रहा हूं क्योंकि सत्ता भी है, विपक्ष भी है और लोग टीवी भी देख रहे हैं, लेकिन आप किसी राजनीतिक पार्टी से नहीं है। आप कम से कम आपके जरिए हम ये जानना चाहते हैं और लोगों को भी आप बताना चाहते हैं कि जिस 370 का हुआ लगातार अभी बताया जा रहा है, कश्मीरियों को डराया जा रहा है कि अब वहां पर जैसे कि अभी दिलीप पाठक जी को हमने सुना कि सारे लोग जाकर जमीन ना खरीद लें, सारे लोग जाकर वहां पर प्रकृति को नुकसान ना पहुंचा दें, या 370 जब थी तब क्या चीजें थी, आप आखिरकार संविधान के हिसाब से सर कश्मीर के लिए कितना बेहतर कदम है, नुकसान क्या है, ये आपके जरिए हम सर हम जानना चाहते हैं ताकि लोगों को भी जानकारी मिले, विपक्ष भी सुने, सत्ता पक्ष भी सुने।
थोड़ा मैं आपको इतिहास की ओर ले चलूं।
जी।
1947 में जब बंटवारा हुआ था भारत का, उस वक्त सरदार पटेल ने दो बातें बड़ी स्पष्ट रूप से कही थी कि जो शरणार्थी आ रहे हैं पंजाब से वो सीधे जाएंगे कश्मीर, जम्मू कश्मीर में, और जो सिंध से आ रहे हैं वो गुजरात, रन ऑफ कच्छ, गांधीधाम जो बन गया है वहां रहेंगे।
हाँ, हम्म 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 हम्म
ये बात थी। लेकिन पता नहीं को किन कारणों से शेख अब्दुल्ला के दबाव में आके जवाहरलाल नेहरू ने पहली बात को स्वीकार नहीं किया और वो सारे पंजाबी शरणार्थियों को, पूर्व पंजाब में बहुत कम जगह थी, पंजाब का बंटवारा हो गया था, उनको दिल्ली भेज दिया वगैरह वगैरह।
हम्म हम्म हम्म
और कितनी यातना सही उन्होंने, ये आप देख ही चुके हैं।
हम्म
बेचारे 8-10 साल तक लोग पड़े रहे फुटपाथों पर।
हम्म
तो ये बात अगर तब हो जाती जब 370 लगाने के पहले, तो ये तकलीफ ना होती। एक बात।
ठीक है।
दूसरा, क्यों जब एक बार कश्मीर भारत का हिस्सा हो गया है, नेहरू ने माउंटबेटन के दबाव में आकर 370 को शामिल किया था।
हम्म हम्म
आकाशवाणी से बयान दिया था कि यूनाइटेड नेशंस में हस्तक्षेप करे। दो ऐतिहासिक गलतियां सब जानते हैं।
हम्म
और इस बात को लोहिया ने, मधु लिमये ने, भीम अंबेडकर ने लोकसभा में विरोध किया था इसका बाकायदे।
हम्म
लेकिन ताज्जुब यह है कि लोहिया के विरोध के बावजूद भी आज उनके नाम लेने वाले बाप बेटे समर्थक विरोध कर रहे हैं भारत सरकार के इस निर्णय का।
हाँ जी
कितनी दुखद बात है।
हम्म
यह अशिक्षा, जानकारी का अभाव और बिना सूचना के बोलने का नतीजा यही होता है कि राजनीतिक बौद्धिकता का स्तर इस देश में गिरता जा रहा है, निरंतर गिरता जा रहा है।
हाँ। हाँ। हाँ।
एक अब यहाँ लद्दाख के, आप इसी संदर्भ बताऊं, लद्दाख के सांसद की बात आप सुनते हैं जिसको modi ने तारीफ की परसों, आप कितना बढ़िया बोला वो कि हम तो यूनियन टेरिटरी क्यों चाहते हैं, हम नहीं चाहते हैं जम्मू और कश्मीर साथ रहने में।
हम्म हम्म
हिंदू मुसलमानों ने हम बौद्धों को दबाया है, वो चाहते थे सीधे ईस्ट पंजाब में शामिल हो जाए।
हम्म हम्म
तो उस लड़के ने कितनी अच्छी बात कही, गौर कीजिए।
आप थमग्याल की बात कर रहे हैं, लद्दाख के जो सांसद हैं।
ये सब नेहरू के अदूर
जी
हाँ, अदूरदर्शिता का प्रश्न है नेहरू के 370, लेकिन नेहरू ने एक भलाई की, उन्होंने कहा ये धारा अपने आप घिसटते घिसटते रगड़ते रगड़ते खत्म हो जाएगी।
जी।
वो नौबत आने के पहले किसी भी नेहरू के उत्तराधिकारी ने कोशिश नहीं की कि 370 खत्म करे।
हाँ। हाँ।
क्यों? कि फिर वही कि भारत के मुसलमान नाराज हो जाएंगे, कश्मीर को अगर वो अलग कर देते हैं तो क्या तुक है।
बिल्कुल। हाँ।
भारत मजहब के आधार पर नहीं बना राष्ट्र।
हाँ।
अगर मजहब के आधार पर राष्ट्र बना भारत तो कश्मीर के धर्म का अनुपालन करने वाले भारत के लोगों को जाना पड़ेगा पाकिस्तान। फिर ये भी स्पष्ट हो जाए, भारत में वही रहेगा जो मजहब को नहीं मानता है, बड़ा क्लियर है।
बिल्कुल। हाँ।
तो हम क्यों चिंता करें आज कि कश्मीर के मुसलमान और भारत के मुसलमान एक साथ होकर बगावत कर देंगे, क्या मजाक है ये।
हाँ। जी गौरव जी आ रहे हैं।
भारत एक सार्वभौम देश है और किसी को अधिकार नहीं है।
हाँ।
एक बार संघ में आप आ गए तो संघ से मैंने मतलब आरएसएस नहीं है, भारत के फेडरेशन से है।
हाँ।
भारत के गणतंत्राधिक संघ में जो राज्य शामिल हुआ है वो जा नहीं सकता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
और ये भूल जाते हैं इंदिरा गांधी ने सिक्किम को कैसे शामिल किया था।
बिल्कुल।
सिक्किम तो अलग से एक रियासत थी, वहां का राजा था।
हम्म। हम्म।
दार्जिलिंग से पुलिस को भेज के इंदिरा गांधी ने सिक्किम को शामिल कर लिया।
हम्म।
पूरा भारत एक साथ था, क्योंकि सिक्किम में <clears throat> अमेरिकी साम्राज्यवादी
तिब्बत को क्यों भूल जाते हैं आप? तिब्बत को क्यों भूल जाते हैं?
हम्म।
और पाकिस्तान, बीच में हस्तक्षेप मत कीजिए आप, मुझे बोलने दीजिए।
तिब्बत को परोस दिया थाली में कांग्रेस ने, चीन को।
हम्म।
आपको ऐसे इनको रोकिए जो बोल रही है इनको,
सिक्किम तो
जी
ये सब ये तरीका नहीं बोलेगा बीच में
लिया, लेकिन तिब्बत की कीमत पे लिया।
गौरव जी आ रहे हैं।
आता।
हाँ।
सिक्किम के बारे में यही चीज हुई थी अजितेश, ये तरीका नहीं वो बात हस्तक्षेप करेंगे इनका, सिर्फ एंकर हस्तक्षेप करता है।
हाँ। नहीं नहीं सर, आप बोलिए जी, आप बोलिए जी। जी।
सिक्किम के बारे में पाकिस्तान और अमेरिका के हस्तक्षेप हो रहा था, उनका एजेंट वहां गया था।
हाँ। हाँ।
तब इंदिरा गांधी ने निर्णय किया कि इसका मर्जर होगा और सारे भारत ने बांग्लादेश युद्ध में और सिक्किम के मसले में इंदिरा गांधी ने समर्थन किया था, केवल इसलिए कि राष्ट्र की सार्वभौमिकता का प्रश्न था वो।
हाँ। हाँ।
यही कांग्रेस पार्टी कर सकती थी वही, और समर्थन कर सकती modi सरकार का कि 370 में हम सरकार के साथ हैं, लेकिन वही अल्प बुद्धि है, सूक्ष्मता नहीं है, दूरदर्शिता नहीं है, तो कांग्रेस भुगत रही है इस चीज को।
हाँ। बिल्कुल, लेकिन नहीं किया। हाँ। नहीं किया। हाँ। हाँ। बिल्कुल। हाँ। गौरव जी अपनी बात पूरी करेंगे। विक्रम राव जी आपके पास मैं आ रहा हूँ। गौरव मिश्रा अपनी बात पूरी करें, उसके बाद AK मिश्रा के पास चलेंगे, फिर दिलीप पाठक, फिर रतिभान त्रिपाठी जी।
जी, मैं ये कह रहा था कि कांग्रेस पार्टी का जैसे विक्रम राव जी अभी बखान कर रहे थे, धर्म के आधार पर देश नहीं चलता, लेकिन धर्म के आधार पर बंटवारा जरूर हुआ था, ये तो उनको स्वीकार करना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ, हमारे इस देश में संविधान के आधार पर देश चलेगा, इस बात को भारतीय जनता पार्टी ने सुनिश्चित किया है।
हम्म। हम्म।
पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण तक आप देखिए, पूरा नॉर्थ ईस्ट बंटवारे की भेंट चढ़ चुका था।
हम्म। हाँ।
चाहे मणिपुर जाइए, आसाम जाइए, अरुणाचल, मेघालय, वहां के लोग अस्पृश्य हो गए थे, कांग्रेस का ही शासन था।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
वहां पे तो हिंदू नहीं है, वहां पे तो हिंदू की संख्या बहुत कम है।
हाँ। हाँ।
बावजूद इसके आज भारतीय जनता पार्टी की वहां स्वीकार्यता सर्वोपरि है, क्योंकि प्रेम का भाव जब रहेगा, विकास का भाव जब रहेगा।
जी। हाँ। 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 हाँ।
आज देखिए बर्मा के साथ काला कदम का वो कॉरिडोर बनाया जा रहा है।
हाँ
थाईलैंड के साथ बेहतर रिश्ते कायम हो रहे हैं, भूटान के साथ अच्छा रिश्ता हमारा कायम हो रहा है, नेपाल के साथ बेहतर रिश्ता कायम हो रहा है।
सर, मैं ये भी जानना चाह रहा हूं कि जम्मू कश्मीर से जब धारा 370 हटा दी गई, 35 से हटा दी गई और अब जम्मू कश्मीर के हम पुनर्गठन की बात कर रहे हैं, चूंकि केंद्र शासित प्रदेश हो गया, लद्दाख अलग केंद्र शासित प्रदेश हो गया, तो अब उन मुद्दों पर चोट कब होगी जिसमें कश्मीरी पंडितों को वापस वहां पर भेजने की बात हो रही थी? हालांकि एक वादा आपने पूरा किया घोषणा पत्र के हिसाब से, जो आपका शपथ पत्र था उसके हिसाब से आपने एक चीज पूरी की। अब अगला रोड मैप जो है वो किस तरह का रहेगा, क्योंकि एक चिंता इसको लेकर कश्मीरियों के अंदर भी है कि 370 तो हटा दी, विशेष राज्य अब नहीं रहा, लेकिन अब टैकल किस तरह से करेंगे इन तमाम चीजों को आप?
देखिए, अब तो दो यूनियन टेरिटरी जम्मू और कश्मीर बन चुका है, लद्दाख और जम्मू कश्मीर दोनों केंद्र से संचालित होंगे और केंद्र का पैसा और वहां की आंतरिक सुरक्षा दोनों केंद्र के द्वारा निर्देशित की जाएंगी।
हाँ हाँ हम्म हम्म
और अब वहां का पैसा बंदर बांट नहीं होगा, वहां के विकास में उसी तरह से लगेगा जैसे किसी समय कश्मीर को शिक्षा का स्वर्ग माना जाता था।
हम्म हम्म हम्म
मुझे लगता है आने वाले समय में पूरी दुनिया शिक्षा के लिए, संस्कृति के लिए, पर्यटन के लिए कश्मीर की तरफ देखेगी और लोग जाएंगे और कश्मीर समृद्धि की तरफ बढ़ेगा, अग्रसर होगा।
हम्म हाँ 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 ये तो खैर अभी भी था, ये तो अभी भी था।
और इस दिशा में भारत सरकार ने कदम भी उठा लिया है।
एक ही बदलाव किस तरह के, गौरव जी आ रहे हैं एक सेकंड में, एक ही बदलाव किस तरह के देखने को मिल सकते हैं?
अक्टूबर महीने में पहला इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट समिट कश्मीर में होने जा रहा है।
हाँ हाँ हाँ, एक
देखिए मैं
उस दिशा में काम भी होना शुरू हो गया है।
टैकल करने की, आप टैकल करने को लेकर, चूंकि एक तरफ एक ये भी मानते हैं कि देखिए 70 साल से एक समस्या थी, उसे खत्म करते करते समय लग गया, और अब आगे जब रूपरेखा तैयार की जाएगी, पुनर्गठन जिसे नाम दिया जा रहा है, उसमें समय लगेगा, लेकिन चुनौतियां क्या क्या है सरकार के सामने?
रही लोगों के बसने की और वापस जाने की बात, तो जो विस्थापित हैं उनका पहला अधिकार है कि वो वहां जाएं और फिर अपनी जीवनचर्या वहां शुरू करें।
अजितेश देखिए, सबसे बड़ी चीज जो किसी भी विशेषज्ञ ने किसी भी मीडिया पैनल पे पिछले 4-5 दिन में नहीं बोली है, मैं वो बताता हूं।
हम्म हम्म हम्म
धारा 370 35A जो फिजिकल बैरियर्स होते हैं कि कोई जमीन नहीं खरीद सकता, वो सारी चीजें अलग है, वो कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है।
हम्म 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 हम्म
धारा 370 और 35A से क्या हुआ नुकसान, एक भावनात्मक और साइकोलॉजिकल बैरियर बन गया J&K की पॉपुलेशन और रेस्ट ऑफ इंडिया की पॉपुलेशन। उनको उनके दिमाग में इस धारा के थ्रू ये डाल दिया गया था कि आप तो अलग हो, आप स्पेशल हो, आप स्पेशल दर्जा आपको मिला हुआ है, आपका इंडिया से कोई मतलब नहीं। तो देश का मतलब ये होता है, देखिए ऐसे कैसे हो सकता है, आप भौगोलिक रूप से एक देश में हो, भारतवर्ष में हो, सारी सुविधाएं आप भारतवर्ष का ले रहे हो, और आप इसके बाद भी ये बोलो हम भारतीय नहीं है। मैं यूपी का हूं, मैं यूपी में रहूं, मैं बोलूं कि मैं उत्तर प्रदेश का हूं, लेकिन मैं ये बोलूं कि मैं भारतवर्ष का नहीं हूं, मैं भारतीय नहीं हूं। तो सबसे बड़ा जो बैरियर टूटा है वो है साइकोलॉजिकल बैरियर।
नहीं, यहां एक बात समझना बहुत जरूरी है जितेश जी,
सुनिए एक मिनट सर, कंप्लीट कर लीजिए।
जी
मिश्रा जी, मिश्रा जी सुन लीजिए,
जम्मू कश्मीर का एक अलग था।
गौरव जी आ रहे हैं।
सबसे बड़ा जो बैरियर टूटा है कि कश्मीरी पब्लिक और रेस्ट ऑफ इंडिया की जो पब्लिक थी उनके बीच जो एक भावनात्मक गैप था वो खत्म हो गया है। हम एक हैं। अब जब भावनात्मक जुड़ाव होगा, लोग मिलेंगे जुलेंगे। देखिए कश्मीर का विकास, J&K या उसका विकास कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, बड़े आराम से इतना भारत के पास पैसा है, 5-10 साल में तस्वीर बदल जाएगी। भावनात्मक जुड़ाव जो होता है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज होता है। इसको हटा देने से धीरे धीरे करके ये मनस्थिति बन जाएगी वहां के लोगों की भी, यहाँ के लोगों की भी, भाई हम एक हैं। कुछ मुट्ठी भर लोग हैं आतंकवादी वगैरह जो पाकिस्तान के शह पे काम करते थे, उनको मैनेज कर लिया जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। J&K के जो भी निवासी हैं वो खुश इसलिए हैं कि उनके साथ भावनात्मक तौर पे, संविधान के तौर पे 120 करोड़ की जनता और जुड़ गई है, उनको बहुत मजबूती मिली है।
बिल्कुल ठीक है, ठीक है, हाँ ठीक है। अब गौरव आपके पास आएंगे, रतिभान त्रिपाठी आपके पास आएंगे, उसके बाद दिलीप जी के पास चलेंगे। रतिभान त्रिपाठी जी, आपसे भी हम समझना चाहते हैं, कांग्रेस बार बार सेल्फ गोल तो कर ही रही है, लेकिन इसके साथ ही साथ यहाँ पर आप कहीं ना कहीं विपक्ष में रहते हो कोई चारा नजर भी नहीं आता। शायद ये मान बैठे कि विपक्ष में रह रहे हैं तो विरोध करना है। अब विरोध चाहे 370 का हो, 35 से का हो या जम्मू कश्मीर को लेकर हो, तमाम चीजों को लेकर विरोध पर विरोध हो रहा है। लेकिन यहां पर शायद आज की तारीख में कांग्रेस की जो स्थिति बनी है 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद, जहां पर अध्यक्ष को लेकर अभी मंथन चल रहा है, उस बीच कहीं ना कहीं एक यह भी बड़ी कमी है कांग्रेस के अंदर कि कोई तय करने वाला नहीं है, कहना क्या है कहना नहीं क्या है। एक सांसद कुछ कहता है, दूसरा सांसद कुछ कहता है, अधीर रंजन कुछ कहते हैं, गुलाम नबी आजाद कुछ कहते हैं।
असल बात यही है कि वहां कोई एक पॉलिसी तय नहीं है। जब इतना बड़ा फैसला देश में हो गया, केंद्र सरकार ने इतना बड़ा फैसला कर दिया, तो उन्हें क्या स्टैंड लेना है ये तय करना पार्टी अध्यक्ष का काम है, उसके रणनीतिकारों का काम है।
अधीर रंजन जब बोल रहे थे, सोनिया गांधी इधर उधर देख रही थी कोई उन्हें रोके, जब यूएन को लेकर वो बयान दे रहे थे।
शायद इस पर कोई मुकम्मल रणनीति बनाई नहीं गई, पार्टी ने कोई मुकम्मल रणनीति बनाई नहीं,
जी। हम्म
मुकम्मल रणनीति बनाई नहीं गई। उसी का नतीजा है कि कोई एक सांसद कुछ बोल रहा है, दूसरा सांसद कुछ बोल रहा है। और आज गुलाम नबी आजाद कश्मीर में जाकर जो कह गए वो तो कांग्रेस के लिए छीछा लेदर वाली बात हो गई।
हम्म
कल को जब वहां चुनाव होंगे तो वही जनता जो जिनके लिए कह रहे कोई किसी को खरीदा जा सकता है, तो आप तो खरीद रहे थे हमको, हम तो बिके हुए लोग हैं, तो आप खरीद कर दिखाइए, या जिन जो बिके हुए लोग हों उनसे वोट लीजिए।
हम्म हम्म
इस तरह के जवाब भी सुनने को मिलेंगे उन्हें। ये बहुत शर्मनाक स्थिति खड़ी की है कि दरअसल ये तीन परिवार, जो तीसरा परिवार ये परिवार के रूप में तो नहीं है, लेकिन उस लूट में के साझीदार माने जा सकते हैं, चाहे महबूबा मुफ्ती हो या उमर अब्दुल्ला हो या तीसरे गुलाम नबी आजाद।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
दरअसल इनका हक मारा गया है। कितनी शर्मनाक बात है कि फारूक अब्दुल्ला जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, पूर्व अपने निजी मकान में रह रहे हैं और पूर्व मुख्यमंत्री के तौर पर बाकायदा किराया ले रहे हैं सरकार से कि ये हम तो उसके हकदार हैं, हम इंटाइटल्ड हैं, हमें किराया दीजिए मकान का।
जी। विक्रम राव जी आ रहे हैं। हाँ हाँ हाँ
महबूबा मुफ्ती ने अपना निजी मकान अपने सरकारी पैसे से बनवाया।
हाँ।
तो कितना लूटपाट का ये सिस्टम इन लोगों ने बना रखा था और इनकी परेशानी यही कि इनके लूटपाट का सिस्टम मिट रहा है, इसीलिए परेशान है कांग्रेस।
गौरव आ रहे हैं। हाँ। हम्म हम्म
लेकिन कांग्रेस जैसी बड़ी पार्टी से इस तरह के बचकाने बयानों की उम्मीद करना, कोई रणनीति का न होना, ये जाहिर करता है कि कांग्रेस में के लीडरशिप में, उनके नेतृत्व में कितना लचरपना है, कोई रणनीति तय नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
और कहीं ऐसा ना हो कि इस तरह की बयानबाजी में, इस तरह के हालात में पार्टी में दो फाड़ की नौबत आ जाए।
हम्म
इस पर कांग्रेस के रणनीतिकारों को गंभीरता से सोचना पड़ेगा, गंभीरता से विचार करना पड़ेगा और एक लाइन लेंथ तय करनी पड़ेगी कि उन्हें क्या कहना है, कैसे बोलना है, क्या संदेश देना है, ताकि देश के खिलाफ भी बात न जाए
हाँ हाँ ठीक है। हम्म हाँ दिलीप जी, दिलीप पाठक जी, कोशिश क्यों होती है? देखिए इसके लिए हर कोई जिम्मेदार है। हाँ इसके लिए
हाँ जी
और कश्मीरियों का हित भी हो जाए।
हाँ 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 हाँ
जी रंजीत जी, देखिए अभी बीच में बात आई थी कि किसी धर्म से राष्ट्र नहीं चलेगा। मैं यहाँ पे एक अपनी बात जोड़ना चाहता हूँ।
हाँ
हमारे राष्ट्र में राष्ट्र धर्म की बहुत बड़ी गुंजाइश है, राष्ट्र धर्म से राष्ट्र चलेगा।
हाँ
यहाँ पे जो पार्टियों ने अपने एक सांप्रदायिक धर्म ईजाद कर रखे हैं, इन पे कंट्रोल करना बहुत जरूरी है।
हम्म हम्म क्या कौन रहा है कि टीएमसी?
इससे हमारे राष्ट्र का नुकसान हुआ है, चाहे कोई भी पार्टी हो, अगर ऐसा कर रही है तो गलत कर रही है। और
हाँ
अरे सर, ये बोलने के पहले ये अगर आप टीएमसी के प्रवक्ता हैं
यहाँ पर राष्ट्र धर्म की जरूरत है। धर्म हो जी, बताइए, बोलिए,
हाँ
सर मैं ये बोल रहा हूं, अगर आप ये बात बोल रहे हैं क्षेत्रवाद, धर्मवाद, टीएमसी ये बोल रही है सर, टीएमसी की।
आप क्या बोल रहे हैं? आप, मैं बहुत सोच समझ के बात बोल रहा हूं। नहीं नहीं, बिल्कुल बहुत सोच समझ के बोल रहा हूं। हमारी पार्टी राष्ट्रवाद पे चलती है।
अच्छा,
राष्ट्रवाद जी।
आप हमें कितना भी कुछ भी कर लें, आप
हाँ
अरे आपकी पार्टी रोहिंग्यावाद पे चलती है सर, राष्ट्रवाद
उसके लिए कुछ भी कर लें, हमारी पार्टी राष्ट्रवाद पे चलती है।
इसीलिए बंगाल में भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ताओं का कत्ल होता है,
पे नहीं चलती है।
अरे वो तो
टीएमसी के
आपकी पार्टी
यूपी में भी हो रहा है,
कार्यकर्ताओं के द्वारा
रोहिंग्यावाद पे चलती है।
वो तो यूपी में भी हो रहा है।
100 से ज्यादा हमारे कार्यकर्ता मार दिए गए।
उससे ज्यादा ग्राफ यूपी का है, उससे ज्यादा ग्राफ यूपी का है, उससे ज्यादा ग्राफ नहीं, वो तो इंटरनेशनल पॉलिसी के तहत लाया जा रहा है।
पूर्वी बांग्लादेश से रोहिंग्यास को वहां पे बसाया जाता है वोट की राजनीति के तहत।
आप खुद उसके दोषी हैं। उसके लिए केंद्र की,
हम्म
अजितेश जी, हम एक पक्ष रखना चाहेंगे,
वहां पे केंद्र की पुलिस है, वो केंद्र की पुलिस है, वो ला रही है, उसमें
जी जी गौरव आ रहे हैं। हाँ
मुझे मौका दीजिए, एक पक्ष में रखना चाहूंगा
प्रदेश सरकार क्या कर सकती है?
हम्म जी बोलिए बोलिए।
भविष्य के लिए।
हम्म हम्म
अजितेश जी, ये जो 370 और 35A हटाया गया है, ये भविष्य के भारत का नजरिया प्रदर्शित करता है।
हम्म हम्म
उसके लिए हम कुछ एग्जाम्पल आपको देना चाहेंगे, रखना चाहेंगे।
हाँ
कश्मीर का विकास अब सुनिश्चित है।
जी।
जो पीओके पाक ऑक्युपाइड कश्मीर है, अब वहां पे बेचैनी बढ़ जाएगी। वहां के लोगों को संभालना पाकिस्तान के लिए और चाइना के लिए मुश्किल हो जाएगा।
हम्म
खैबर पख्तूनख्वा, इसके साथ ही बलूचिस्तान,
नहीं, नोट
हम्म
सिंध प्रांत जैसे प्रदेशों में जनता विद्रोह कर देगी शासन का।
हम्म
अफगानिस्तान में भारत की स्थिति बहुत मजबूत है।
हम्म
भारत दुनिया का सर्वाधिक निवेश करने वाला देश है अफगानिस्तान के विकास के लिए।
हम्म
भारत की स्वीकार्यता ईरान में सर्वाधिक है। पूरे विश्व में भारत की स्वीकार्यता इस समय बढ़ी हुई है।
हम्म हम्म
ऐसी स्थिति में पाकिस्तान अपने आप को संभाल नहीं पाएगा और जब पाकिस्तान जमींदोज होगा और पाकिस्तान परस्त राजनीति करने वाले भारत के अंदर भी स्वतः जमींदोज हो जाएंगे।
हाँ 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 हाँ
उनको राष्ट्र धर्म की राजनीति के अनुसार ही इस देश में राजनीति करना पड़ेगा।
हाँ हाँ हाँ
ये तो बात साफ हो चुकी है और स्पष्ट हो चुका है। मुझे लगता है कि ये निर्णय पूरे दुनिया में भारत के स्वाभिमान को और भारत के सामर्थ्य को बहुत ऊंचाई प्रदान किया है।
हाँ हाँ ठीक है, दिलीप जी आपके पास आएंगे, दिलीप जी आएंगे आपके पास।
इसे सहज भाव में स्वीकार करने की आवश्यकता है। आज टीएमसी के हमारे प्रवक्ता मित्र यहां इस मंच से बोलने पर मजबूर हुए हैं कि हम लोग राष्ट्र धर्म की राजनीति करते हैं, राष्ट्र प्रेम की राजनीति करते हैं।
विक्रम सर कुछ बोल रहे थे, विक्रम सर आप कुछ बोल रहे थे बीच में। हाँ गौरव आ रहे हैं, हाँ
मुझे सुनकर के खुशी हुई, लेकिन मुझे लगता है इनको अपने नेता को भी ये बात बताना चाहिए कि पश्चिम बंगाल में भी इन स्थितियों से बाज आए, अन्यथा वहां भी जनता उनको हटाने के लिए अब तैयार बैठी है।
हाँ गौरव आ रहे हैं, एक सेकेंड आ रहे हैं, गौरव मिश्रा आ रहे हैं, हाँ आ रहे गौरव मिश्रा, एक सेकेंड आ रहे हैं, हाँ ठीक है सर, हाँ आ रहे हैं। विक्रम राव सर कुछ बोल रहे थे, जी सर।
ये थोड़ा <clears throat> ये ध्यान रखिए, राजनेता बहुत स्थिर नहीं रहता है वैचारिक रूप से, सैद्धांतिक रूप से।
बिल्कुल, हाँ।
इसीलिए हम लोग जो टिप्पणी करते हैं या पाठक लोग जो बोलते हैं, जो हम लोग बुद्धिकर्मी लोग हैं, थोड़ा सोच के कहना होगा।
हम्म हम्म
अब मैं बताऊं आपको, नरेंद्र दामोदर दास modi अलग किस्म के नेता हैं, इनको थोड़ा हट के सोच, हट के ये आए हैं सारे पार्टी की तुलना में।
हम्म
इनकी कोई सानी नहीं है भारत में, ये अद्वितीय है कई मायने में।
हम्म
जो सोचते हैं वो करते हैं। और गुजरात से लेके, क्योंकि मैं रहा अहमदाबाद में, मैं जानता हूँ निजी रूप से, करते रहेंगे।
हम्म
अब आप आज आप समर्थन कर रहे हैं, बातें बोल रहे हैं हम लोग यहाँ।
हम्म
क्या था शेख अब्दुल्ला के समय श्यामा प्रसाद मुखर्जी की हत्या हुई श्रीनगर में, और शेख अब्दुल्ला के पोते को अटल बिहारी वाजपेयी ने विदेश राज्य मंत्री बनाया था।
हम्म हम्म
कोई समझौता हो सकता है सिद्धांत का?
हम्म हम्म
मुफ्ती मोहम्मद सईद की बेटी के साथ हाथ मिला के सरकार चला रहे थे, क्या सिद्धांत की बात करते हैं लोग?
हम्म हम्म
तो इसीलिए जो भी हम लोग कहे, राजनेता बदलता रहता है, स्थिर नहीं रहता है।
हम्म बिल्कुल, ये बात तो सही है। हाँ
तो वैचारिकता के आधार पर, और नरेंद्र modi को राजधर्म सिखाने वाले आज शांत हो गए हैं, वो समझ गए कि कितना महान नेता है नरेंद्र modi इस देश में, सब समझ गए, आप राजधर्म को भूल गए।
हाँ हम्म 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 बिल्कुल, हाँ
तो इसीलिए हम लोग जो कहें संतुलित सोच समझ के और बड़े व्यवहारिक दृष्टिकोण से कहें।
हाँ
कौन राजनेता कब बदल जाएगा हम लोग खुद सब देख चुके हैं।
ये बात तो सही है। दिलीप पाठक, मैं आपके पास जब आ रहा था आपने अपनी बात रखी, लेकिन मैं सवाल ये करना चाह रहा था कि आज आप गुलाम नबी आजाद कश्मीरियों को डरा रहे हैं कि 370 हटा दी गई, अब ये होगा, आप भी डरा ही रहे थे कि जमीन पर ये होगा वो होगा। उससे पहले हमें सोचना चाहिए, एक भरोसा उन्हें देना चाहिए कि हम सब आपके साथ हैं, आप हम सब एक हैं। लेकिन इसके लिए शायद आप जिम्मेदार नहीं है, शायद गुलाम नबी आजाद जिम्मेदार नहीं है। जैसा कि विक्रम सर ने यह बात बोली, हर राजनीतिक पार्टी यही तो करती है, डराकर एक पक्ष को राजनीति तो होती है। आप पश्चिम बंगाल में किसको डराते हैं और किनके साथ राजनीति करते हैं सबको पता है। कांग्रेस की राजनीति क्या और बीजेपी की भी राजनीति क्या है ये भी हम लोग बखूबी जानते हैं। इसलिए इसके लिए जिम्मेदार कोई एक नहीं है शायद। आप लोग बखूबी इसके लिए जाने जाते हैं। आप अब पश्चिम बंगाल के अंदर क्या होता है, आप जब राम यात्रा निकलती है या फिर रामनवमी के दिन क्या होता है या रमजान के दिन क्या होता है, सबको पता है किसके पक्ष की राजनीति कौन करता है समय समय के हिसाब से। आज आप राष्ट्रवादी हो गए, सबसे बड़ी बात तो ये है।
नहीं, हम शुरू से राष्ट्रवादी हैं, ऐसा क्या है, हम शुरू से राष्ट्रवादी हैं और राष्ट्र के मूल चरित्र को हम लोगों ने अपनाया है।
जो मैंने कहा उस पर भी बोलिए, पश्चिम बंगाल को लेकर बोलिए सर।
और समय मैं पश्चिम बंगाल को लेके क्या पूरे देश को लेके बोल रहा हूं, पश्चिम बंगाल को लेके भी बोल रहा हूं।
हाँ नहीं, सरकार आपकी वहीं पर है, उसी पर रही है, थोड़ा सा बताइए कुछ वहां के बारे में।
वहां पर भी जो भी डेवलपमेंट हुआ है वो नेशनलिस्ट पे हुआ है।
क्या होता है सर रामनवमी की यात्रा को लेकर,
वहां पे सबसे बड़ी बात तो सबसे वहां किस यात्रा की बात कर रहे हैं आप?
किसे रोका जाता है? मैं तमाम उन यात्राओं की बात कर रहा हूं जो निकलती हैं।
12 महीने में 18 त्योहार होते हैं वहां पे हिंदुओं के।
विक्रम सर कुछ बोल रहे हैं, एक बार बोलेंगे फिर एक ही की बात चलेंगे।
नहीं, दुर्गा पूजा नहीं
हाँ,
विक्रम
मनाई
वहां पर 12
जी, विक्रम
जाएगी और नमाज
महीने में 18 त्योहार होते
सर
पढ़ा जाएगा।
हैं।
वो सब पे प्रतिबंध लगा दिए जाते हैं।
आ रहे हैं, एक सेकेंड आ रहे हैं विक्रम सर जी।
नहीं, कोई प्रतिबंध नहीं है, सरकार उनके साथ होती है,
त्योहार तो
दुर्गा पूजा
पश्चिम बंगाल
परंपरागत है,
सरकार
के बारे में एक
पे प्रतिबंध लगा
सदियों से
बात
उनके साथ
होते
कहना
होती है।
चले आ रहे हैं।
दिया क्या
चाहूंगा, एक बहुत दुखद स्थिति है
उससे ज्यादा धार्मिक तो कोई प्रदेश है ही नहीं है किसी
जी,
अजितेश जी, पश्चिम बंगाल में एक
मामले में।
हाँ,
विकृत दिमाग की महिला शासन कर रही है। कहती है कि बंगाल के बाहर के, क्या बंगाल कोई गणराज्य है? बंगाल अलग राष्ट्र है? हम भारतीय हैं, बंगाल जाने का अधिकार है संविधान के अनुसार। एक पागल महिला जो कांग्रेस पार्टी में रही, जो अटल बिहारी वाजपेयी की मंत्री थी, ये सब आज आके पागलपन की बात करती है वो, और देश का विरोध
सर ऐसे ना बोले सर जी, हाँ,
विक्रम
नहीं करता इन लोगों का।
एक
मैंने खुद उस वक्त कहा था 1 करोड़
राव जी, आप उस महिला के बारे में ऐसी टिप्पणी कर रहे हैं, आपको मैं ये तो नहीं कहूंगा,
ऐसे ना बोले सर, हाँ ये ऐसे शब्दों का एक नहीं जी,
बंगाली रहते हैं बाकी
आप
एक ही बोलिए,
प्रदेशों में।
बुजुर्ग हैं, आपको शर्म आनी चाहिए।
बोलिए, हाँ
नहीं, देखिए मैं आपको
जो
नहीं, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल
बताता हूँ सर,
महिला बहुत
नहीं
सुनिए, मेरे टीएमसी
कम खर्चे में प्रदेश
सर।
के मित्र सुनिए,
को चला रही है, आप उसके बारे में ऐसा
विक्रम सर आप सीनियर हैं जी,
मेरे
बोल रहे हैं,
हाँ
टीएमसी के मित्र सुनिए, आप
आप उस
हाँ
लोगों का राजनीतिक व्यवहार ऐसा हो गया
महिला के बारे में ऐसा बोल रहे हैं।
हाँ,
आपको इस
है कि पूरे बंगाल की संस्कृति को उस पर शर्म आनी चाहिए।
नहीं, आपको कम से कम भाषा का तो ध्यान रखना चाहिए, भाषा की मर्यादा तो होनी चाहिए आपके अंदर।
नहीं मैंने बोल दिया दिलीप जी,
आप एक पार्टी को
रविंद्रनाथ टैगोर की
मैंने बोल दिया दिलीप
महिमा मंडित कर रहे हैं और एक
रचना को पूरे
जी, मैंने बोल दिया
पार्टी की नेता को आप पागल बोल रहे हैं, विकृत
देश ने अपनाया
दिलीप जी,
बोल रहे हैं।
एकता के रूप में, और आप लोग किस तरह की राजनीति वहां पे कर रहे हैं सर?
मैंने बोल दिया है दिलीप जी, मैंने बोल दिया उसके लिए। हाँ हाँ जी,
बोलते हैं कि बंगाल केवल बंगालियों का है और इस तरीके के दुर्गा पूजा दुर्गा पूजा बंगाल में, बंगाल का इतना बड़ा पर्व कितने देश के भागों में मनाया जाता है, आपकी सरकार में रोक लग रही है।
नहीं, डिबेट में अगर किसी नेता के बारे में ऐसा बोला जाए तो रंजीत जी आप खामोश क्यों हैं? मुझे तो यही बड़ा ताजुब हो रहा है। और वो भी एक आप विशेषज्ञ से ऐसा बुलवा रहे हैं। हम इसका विरोध करते हैं। हम modi जी का सम्मान करते हैं तो ममता जी का भी सम्मान करना आना चाहिए लोगों को।
अरे बांग्लादेश में मनाया जाता है खुल के, आपके टाइम पे पता नहीं कैसी सरकार है कि वहां पे परमिशन नहीं मिल रही है पंडाल लगाने की।
हाँ चलिए ठीक है,
जय श्री राम बोलने वाले को जेल में बंद कर दिया जाता है, धमकी दी जाती है।
हाँ
ये विषय बहुत पहले आ चुका है। जय श्री राम का विरोध माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने इसी गन्ना संस्थान में किया था।
तो
उन्होंने कहा कि राजनीतिक कार्यक्रम है, यहाँ पे जय श्री राम की क्या जरूरत है, किसी धार्मिक प्रोग्राम में चलिए, वहां पे जय श्री राम बोलिए।
ठीक है, समय की कमी है, समय की कमी है दिलीप जी, दिलीप जी समय की कमी है और बात करते करते समय इतना निकल गया कि मैं माफी चाहूंगा, किसी के पास एक फाइनल कमेंट के लिए भी नहीं आ सकता, समय की बेहद कमी है। गौरव मिश्रा आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, रतिभान त्रिपाठी जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, दिलीप पाठक जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, के विक्रम सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, AK मिश्रा आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। साथ ही साथ किसी भी तरह के अगर ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया किसी नेता के लिए तो हम ये जरूर कहेंगे कि FM news इसका समर्थन नहीं करता है ऐसे शब्दों का। इसके साथ ही साथ कश्मीर को लेकर विपक्ष का जो स्टैंड है वो शायद एक ऐसी हड्डी है जिसे ना निगल पा रहे ना उगल पा रहे हैं। कश्मीर को लेकर अलग अलग तरह के बयान हैं, कांग्रेस के अंदर भी विपक्ष के अंदर भी अलग अलग तरह के दो फाड़ बयान आ रहे हैं जो अपने आप में दिखाते हैं कि कश्मीर को लेकर विपक्ष थोड़ा सा कंफ्यूज है। 370 हटने को लेकर, 35 को हटने को लेकर आखिरकार कहें तो क्या कहें। 5 के प्रश्नकाल में आज के लिए इतना ही, लेकिन कल फिर हाजिर होंगे एक अलग मुद्दे के साथ। नमस्कार।